इसमें कुछ एरर आ रही है, एक बार चेक कर लेते हैं। हमने एक रो इंसर्ट कराई है, ठीक है, लेकिन इसमें कुछ एरर आ रही है, ठीक है। अभी देखते हैं कौन सी एरर आ रही है। यहाँ पर देखो, यहाँ पर ये पूरी रो थी, ये इंसर्ट इनटू कमांड तो यही है, insert into student values. Insert into into keyword का यूज़ किया जाता है जब हमको उसमें वैल्यूज़ इंसर्ट करानी, तो इंसर्ट इनटू टेबल नेम, फिर वैल्यूज़, उसके बाद हमने पहली वैल्यू दी है, इसके जो आईडी है <clears throat> एस आई डी है वो ज़ीरो ज़ीरो वन दी है, फिर नेम दिया है, फिर एफ नेम दिया है, फादर नेम दिया है, फिर एड्रेस दिया है, फिर हमने मोबाइल नंबर डाला। देखते हैं कहाँ गलत हो रहा है, अभी एक बार चेक कर लेते हैं। जो एरर थी वो दिख गई, उसमें मेरी गलती है, गलती से मैंने देखो, जब होता क्या है कि जब हम जब हम वायरकैर वाली वैल्यू डिफाइन करते हैं, जब जिस भी कॉलम का डेटा टाइप वायरकैर होगा उसमें जब हम वैल्यू डिफाइन करेंगे तो उसको हमको डबल कोट्स लगाना ही लगाना होगा। अगर हम डबल कोट्स नहीं लगाएंगे तो वो डेटा एंटर नहीं होगा। जैसे यहाँ क्वेरी ओके लिख के आ गया, मतलब जो डेटा हमने दिया था वो एंटर हो गया है। एक बार हम एक, एक रो और इंसर्ट कर देते हैं सेम इसी तरीके से। ठीक है, तो एक रो हमने और इंसर्ट कर दी, इसमें वैल्यूज़ को थोड़ा चेंज कर दिया तो एक, एक रो और इंसर्ट हो गई। ठीक है, अब हम जब हम जब हम ये, ये कमांड हमने पहले चलाई थी टेबल को डिस्प्ले कराने के लिए, अगर हम उस कमांड को चलाएंगे select star from table name, तो फिर वो टेबल हमें डिस्प्ले हो जाएगी।
देखिए जैसे मैंने सेलेक्ट स्टार फ्रॉम स्टूडेंट किया, मतलब टेबल का नाम दिया, वैसे क्या हुई हमारी जो जो ये टेबल थी वो डिस्प्ले हो गई। ये हमारी टेबल है, ठीक है। एस I D one two, यहाँ एस I D दिया हुआ है, नेम दिया हुआ है, फादर नेम दिया हुआ है, एफ नेम मतलब शॉर्ट फॉर्म में लिखा है, एड्रेस है और फिर एम ओ बी मतलब मोबाइल नंबर है। तो इस तरीके से हम चाहें तो और भी इसमें इंसर्ट करा सकते हैं, ठीक है। टेबल दो चार दो चार कॉलम और क्रिएट कर लेते हैं तो टेबल आपको कराते हैं तो आप लोगों को ज़्यादा क्लियर होगा। इंसर्ट कराने का तरीका वही है जो हमने पहले यूज़ किया था, वही इंसर्ट कमांड का यूज़ करके हम इसमें जितनी भी रोज़ चाहें उतनी रोज़ इंसर्ट एक साथ हम तीन तीन चार चार करा सकते हैं, लेकिन कराते इसलिए नहीं है कि मान लो एक भी मिस्टेक हो गई तो फिर वो फिर से टाइप करने में बड़ा झंझट होता है। इसलिए नॉर्मली कोशिश यही करनी चाहिए कि एक से दो रो हम एक साथ इंसर्ट कराएँ। जब भी हम इंसर्ट कमांड का यूज़ करते हैं तो उसमें इनटू और वैल्यूज़ ये दोनों कीवर्ड्स का होना ज़रूरी है, ये दोनों इसका पार्ट है। यहाँ जो स्टूडेंट है तो स्टूडेंट जो टेबल का नाम है, जो कि टेबल अलग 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 टेबल में अलग अलग नाम यूज़ किया जाएगा। जरूरी नहीं कि हर जगह स्टूडेंट ही हो, किसी भी नाम की टेबल क्रिएट, इंसर्ट इनटू टेबल name फिर वैल्यूज़ है। वैल्यूज़ के अंदर जो वैल्यूज़ दी जाएंगी वो अकॉर्डिंग टू जो हमने कॉलम बनाए हैं, जो हमने कॉलम बनाए हैं उनको ध्यान में रख के दी जाएंगी। अगर एक भी हमने कम ज़्यादा कर दी तो फिर वो एरर देने लगता है, ठीक है। तो जितने कॉलम बने हैं उनको ध्यान रखना पड़ता है कि जितने कॉलम बने हैं उनमें उनके हिसाब से ही वैल्यू देंगी कि अगर हमारा एस I D integer है तो हम पहली वैल्यू इंटीजर देंगे, अगर दूसरा कॉलम हमारा वैरकैर है दूसरी वैल्यू हम वैरकैर देंगे। एक भी मिस्टेक यहाँ पर होती है तो कमांड रन नहीं करती है। एक और रो इंसर्ट हो गई, एक और इंसर्ट करा देते हैं, कम से कम चार रो हो तो देखने में अच्छा लगेगा।
ठीक है, तो कम से कम हमारी यहाँ पे चार रो इंसर्ट हो गई हैं। अब थोड़ा सा बताने में आसानी भी होगी, आपको समझने में भी आसानी होगी कि किस तरीके से चीज़ें हो रही हैं, क्योंकि और भी कमांड इसमें बतानी है तो उन कमांड्स को बताने के लिए भी टेबल का होना ज़रूरी है। कम से कम चार पाँच रो होंगी तो उसमें हम डेटा को इंसर्ट करना और इंसर्ट तो कर ही दिया है, और भी चीज़ें जो और भी कमांड्स हैं जिनका यूज़ होता है वो सारी चीज़ें इसमें बताएंगे। देखो जैसे हमने सेलेक्ट स्टार फ्रॉम स्टूडेंट लिखा, सारी कॉलम्स देखो स्टार तक पूरी की पूरी टे, टेबल डिस्प्ले हो गई। जब हमको पूरी टेबल डिस्प्ले करानी होती है तो सेलेक्ट के बाद हमको स्टार लगाना होगा और फ्रॉम फ्रॉम लिख के फ्रॉम कीवर्ड है इस, इस, इस स्टेटमेंट इस कमांड में यूज़ होता है और फिर टेबल का नाम देना होगा। लेकिन अगर हम चाहते हैं कि हमें सिर्फ दो कॉलम, हमको चाहते हैं कि हम सिर्फ दो कॉलम डिस्प्ले कराएँ, ठीक है, एस आई डी और नेम, तो उसके लिए एक कॉलम कराएँ, दो कॉलम कराएँ, तीन कॉलम कराएँ, अगर हमको इतना कराना है तो उसके लिए क्या करना होगा, ये ऐसी यही कमांड लिखेंगे लेकिन थोड़ा सा चेंज हो जाएगा। देखो हमको सिर्फ एक कॉलम डिस्प्ले कराना था, हमने लिखा select S I D from student, तो सिर्फ एस आई डी वाला कॉलम डिस्प्ले होगा, बाकी का कॉलम डिस्प्ले नहीं होगा। ये नई टेबल नहीं बनती है, इसको कहते हैं व्यू। ये कोई नई टेबल नहीं बन रही है, ये डेटाबेस व्यू है, जो टेबल है उसी का हम एक समझो एक उसी का सब सब टेबल बन के आपको दिखाई दे रहा है। ऐसा नहीं कि हमने ये एक कॉलम डिस्प्ले कराया तो हमारी नई टेबल पे कोई इफेक्ट पड़ा, नई टेबल पे हमारा जो हमारी टेबल बनी है सॉरी उस पर कोई इफेक्ट पड़ा, कोई इफेक्ट नहीं पड़ा। जो हमारा टेबल, जो हमारी टेबल थी वो एज it is है, बस उसका कुछ पार्ट हमको डिस्प्ले हो गया है। अगर हम सिंगल एक कॉलम डिस्प्ले कराना चाहें तो एक करा सकते हैं, दो कराना चाहें दो करा सकते हैं, और तीन, तीन कराना चाहें तीन करा सकते हैं। और सारे कराना चाहें तो हमको सारा नहीं लिखना होगा, हमको सिर्फ लगाना होगा select star from table name, तो उससे सारे चीज़ें, सारे कॉलम एक साथ डिस्प्ले हो जाएंगे। अगर मान लो हमको दो कराना है तो हमको यही फिर से यही कमांड चलानी होगी। इस बार हमने दो कॉलम डिस्प्ले कराए, S I D comma name कर दिया तो ये दो कॉलम डिस्प्ले होगा। अगर हम तीन कराना हो तो ये देखो तीन हो गए। ज़रूरी नहीं कि सीक्वेंस में ही कराएँ, हम बीच में से भी करा सकते हैं। पहले हमने एस I D कराया, फिर हमने एस I D और नेम कराया, फिर हमने पहले दो पहले दो, पहले और दूसरे को कराया, लास्ट उसके बाद तीसरे लास्ट वाले को करा दिया। लेकिन जब सब कराना होगा तो हमको सबको, सबका नहीं लिखना होगा, सब हमको सिर्फ स्टार लगाना होगा।